दोस्तों, हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमारे जो सभी केंद्रीय कर्मचारी हैं, पेंशनर हैं, अधिकारी हैं, जो रिटायर होने वाले हैं या फिर जो रिटायर हो चुके हैं, जो हमारे सरकारी कर्मचारी हैं, उनके लिए है। जी हाँ दोस्तों दोस्तों जैसे कि आपने थंबनेल में देख भी चुके होंगे, रिटायर होने वाले या रिटायर हो चुके जो सरकारी कर्मचारियों के लिए सुप्रीम कोर्ट का एक महत्वपूर्ण आदेश आया है। उन दोस्तों, अगर आपने ये काम नहीं किया तो आपकी बंद हो जाएगी आपकी जो पेंशन है। तो दोस्तों, आइए कौन सा वो काम है जो सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश है हमारे जो रिटायरमेंट कर्मचारी है, जो रिटायर होने वाले हैं सरकारी कर्मचारी हैं, उनके लिए। तो दोस्तों, हम आपको इस वीडियो में डिटेल से बताते हैं। जुड़े रहिए दोस्तों हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज और पेंशनर से संबंधित न्यूज आती है उसका नोटिफिकेशन आप तक मिल सके। तो आइए दोस्तों, हम आपको इस वीडियो में डिटेल से बताते हैं। दोस्तों, इस्तीफा देने के बाद सरकारी कर्मचारी पेंशन का हकदार नहीं, सुप्रीम कोर्ट का आदेश। दोस्तों, जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, यदि कोई सरकारी कर्मचारी इस्तीफा दे देता है तो वह सेंट्रल सिविल सर्विस है जो पेंशन रूल्स के तहत जो पेंशन पाने का हकदार नहीं है। कोर्ट ने दोस्तों ये भी कहा कि इस्तीफा के कारण कर्मचारी अपनी पिछली सेवाओं को भी खो देता है। केंद्र सरकार ने बी एस ई एस जो यमुना पावर लिमिटेड से इस्तीफा देने वाले एक जो कर्मचारी के मामले में इस्तीफा और जो स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति का अंतर स्पष्ट करते हुए यह जो फैसला दिया गया है। दोस्तों, इसमें जो दिया गया है, इसमें बी एस ई एस जो यमुना पावर लिमिटेड के जो चपरासी है उसके पद पर कार्यरत घनश्याम चंद्र शर्मा ने 7 जुलाई 1990 को अपने पद से जो इस्तीफा दिया था। दोस्तों, इसमें हम आपको बताते हैं कि जो सी सी एस के रूल्स के तहत जो बी एस आई एस ने घनश्याम को पेंशन का लाभ देने से इनकार कर दिया था और इसके अलावा कंपनी ने कहा कि उसे अपने जो स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति लेने के लिए जरूर 20 साल की सेवा पूरी नहीं की है। कंपनी के फैसले के खिलाफ घनश्याम ने दिल्ली हाईकोर्ट के वाद दायर कर दिया और दिल्ली हाईकोर्ट की जो सिंगल बेंच पीठ ने घनश्याम के पक्ष में फैसला सुनाते हुए पेंशन देने का आदेश दिया। हाईकोर्ट की जो डिवीजन बेंच ने सिंगल बेंच के फैसले को बरकरार रखा। दिल्ली हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ बी एस ई एस ने सुप्रीम कोर्ट से अपील की और जो अपील है वो दायर की। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि घनश्याम ने 20 साल की सेवा पूरी नहीं होने के कारण स्वैच्छिक जो सेवानिवृत्ति है उसका आवेदन रद्द होने के बाद इस्तीफा दिया था।
इसके साथ ही साथ दोस्तों, जो कोर्ट ने कहा कि जो central civil service pension rule के तहत यदि कोई कर्मचारी इस्तीफा दे देता है तो उसकी पिछली सेवा जब्त मानी जाती है। हालांकि यदि कोई कर्मचारी 20 साल की सेवा पूरी कर लेता है तो वह जो है स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति ले सकता है और वह पेंशन का हकदार है। दोस्तों, इसमें सेंट्रल सिविल जो पेंशन रूल है 31 दिसंबर 2003 से पहले मान्य और डिफेंस सेक्टर में नियुक्त सरकारी कर्मचारी पर लागू होते हैं। दोस्तों, ये थे आज की हमारी लेटेस्ट अपडेट। अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।